आज हम बनाएंगे आलू के पराठे। आलू के पराठे हमेशा सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ 300 ग्राम के करीब आटा, जिसे मैंने एक छन्नी में डाल करके अच्छे से छान लिया है। उसके बाद में हम इसमें 1 चम्मच क्रश किया हुआ अजवाइन डालेंगे और 1 चम्मच तेल। आप चाहें तो यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं तेल की जगह पे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम पानी डाल करके सॉफ्ट डो लगा लेंगे, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो ना बहुत ज़्यादा हार्ड हो। अब हम यहाँ पे हमारा आटा यहाँ पे लग चुका है। इसे मैं 15 मिनट के लिए रख देती हूँ सेट होने के लिए। आटा जब तक सेट हो रहा है तब तक इधर हम मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया 1 चम्मच जीरा, 2 बड़े चम्मच धनिया। इसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। उसके बाद में हम इसको पीस लेंगे। ये ठंडा हो रहा है तब तक मैं आलू को ग्रेट कर लूँगी। मैंने 6 उबले हुए आलू लिए हैं, तो ये यहाँ पे आप ये ठंडा हो चुका है, मैंने इसको पीस लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं कटी हुई हरी मिर्च ली हूँ, 4 हरी मिर्च थी, आधा कटोरी के करीब कटी हुई हरा धनिया है। यहाँ पे हरी मिर्च और धनिया को हम डाल देंगे और जो मसाला हमने तैयार किया था जीरा और धनिया, उसको हम यहाँ पे डाल देंगे 1 चम्मच के करीब। 1 चम्मच नमक डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर वगैरह भी डाल सकते हो, लेकिन मैं नहीं डालूँगी क्योंकि हरी मिर्च हमने इस्तेमाल किया। अब यहाँ पे आटा हमारा सेट हो चुका है। हम यहाँ पे इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से नॉर्मल साइज़ की लोई लेंगे, जितना बड़ा हम रोटी के लिए लेते हैं उतना बड़ा। फिर यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा आटा लगा करके और एक पूड़ी की साइज़ का बेल लेंगे हम इसको, इतना बड़ा। अब इसमें हम जो आलू का स्टफिंग है उसको डाल देंगे, ऊपर उठाएंगे और उसके बाद में जैसे हम मोमोज को कवर करते हैं उसी तरीके से हम इसको चारों तरफ से घुमाते हुए इस तरीके से कवर कर लेंगे। उसके बाद में थोड़ा सा जो आटा होता है उसको निकाल देंगे, इससे बहुत अच्छा पैकिंग हो जाता है चारों तरफ से। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा हाथों से टैप टैप करके, मतलब हाथों से दबा दिया है चारों तरफ से। और फिर आप देख सकते हैं हल्के हाथों से आप बेलन चलाइए और कितना आसानी से 2-3 बार में ही ये paratha तैयार हो जाता है। फिर हम इसको तवा गर्म था उस पर डाल दिए 10 सेकंड के लिए। मैंने 10 सेकंड के बाद मैंने paratha को पलट दिया है। इधर भी 10 सेकंड के बाद ही पलटेंगे। फिर अब हम चेक करेंगे बीच में। अब हम यहाँ पे तेल डाल करके paratha को चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। आलू के पराठे बनाना बहुत आसान होते हैं, बस कुछ थोड़ा सा हम अगर टिप्स और ट्रिक को ध्यान में रखते हुए बनाएं तो आलू के पराठे बहुत अच्छे बनते हैं।
अगर आप चाहते हैं कि आपके आलू के पराठे एकदम रोटी की तरह फूलें तो उसके लिए आप कर सकते हैं कि जो मिर्च आपने हरी मिर्च डाला है उसे हम कट करके नहीं बल्कि उसे पीस करके डालें मिक्सी जार में। इससे क्या होगा, आपके आलू के पराठे एकदम रोटी की तरह फूलेंगे। जब हम कटी हुई हरी मिर्च डालते हैं ना तो क्या होता है कि उसकी वजह से जब हम बेल देते हैं तो उसमें सही से वो फूल नहीं पाता paratha. हम इसी तरीके से दूसरा भी बना लेंगे। इस तरीके से पलट लेंगे और इसको भी तेल लगा करके चारों तरफ से सेक लेंगे। तेल या घी लगाएंगे जो आप खाते हो। आलू के पराठे ज़्यादातर ठंड के मौसम में ही अच्छे लगते हैं क्योंकि गर्मी वगैरह में वैसे भी ऑयली लोग नहीं खाना पसंद करते हैं। और
तैयार है हमारा paratha, जिसको मैंने थोड़ा सा बटर डाल दिया है ऊपर से, और चटनियाँ हैं और प्याज थोड़े से हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं।